अब मैं आपको समझाऊँगा FDI KYA HOTA HAI, क्योंकि fdi से कल एक ना एक क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। FDI का मतलब होता है foreign direct investment. Foreign direct investment एक बहुत ही प्यारे एग्जांपल के साथ आपको समझाता हूँ मैं, ठीक है। देखो FDI KYA HOTA HAI, मान के चलो आप एक घर में रहते हो, ठीक है, बहुत छोटा एग्जाम्पल है, समझना, फिर मैं इसको रिलेट करूँगा रियल FDI से, ठीक है। आप एक घर में रहते हो, आपका दो मंजिल का घर है, ठीक है, एक मंजिल में आप और आपका परिवार रहते हैं, और आपकी जो दूसरी मंजिल थी वहाँ पर आपने रूम बना रखे हैं, है ना, कि जब शादी होगी तो मेरे बच्चे रहेंगे, मेरी वाइफ रहेगी, मैं रहूँगा, एक्स वाई जेड, ठीक है। पर अभी तो आपकी शादी नहीं हुई है, अभी तो आपके बच्चे नहीं हुए हैं, तो ऊपर वाला जो घर है, जो कमरे हैं वो खाली हैं। तो आपने क्या किया, लिख दिया ये घर रेंट के लिए है, या जो भी आप लिखते हैं वो आपने घर के बाहर एक बोर्ड टांग दिया कि दो कमरे आपको मिल जाएँगे टू बी एच के इस तरीके से, और रेंट पर लगाने के लिए आपने स्टेटस डाल दिया, ये सब कर दिया आपने। तो वहाँ पर कुछ लोग रहने आ गए। अब ऊपर आपका, क्योंकि एक नई इनकम बन जाएगी आपकी, है ना, क्योंकि अभी तो आप जो भी काम करते हो उससे इनकम आती है, आपके फादर काम करते होंगे, आपकी मदर काम करती होंगी, उससे इनकम आती होगी। अब यहाँ से भी इनकम आएगी, है ना, क्योंकि अभी तो उसका कोई काम नहीं था, है ना, वो तो खाली पड़ा था ना ऊपर आपके सेकंड फ्लोर पे, तो अब तो वहाँ पर सब आने, मतलब पैसा आने लगा, तो उससे क्या हो गया, आपके पास पैसा आने लगा। तो ये अलग तरीके से पैसा आ रहा है ना, तो ये FDI है, समझना। आ, आप समझना, अभी मैंने छोटे, बहुत छोटे एग्जाम्पल से समझाया है ना FDI. अब मैं आपको रियल एग्जाम्पल बताता हूँ FDI का, ठीक है। अब सुनना बड़े ध्यान से, ठीक है। और यही है रियल एग्जाम्पल, ये मैंने समझाने के लिए आपको एक बेस बनाने के लिए कोशिश की है। अब रियल एग्जाम्पल सुनो। FDI का मतलब क्या होता है, जब कोई विदेशी कंपनी, समझना, जब कोई विदेशी कंपनी, जैसे कि विदेशी कंपनी का नाम बताओ, डोमिनोज, ठीक है, डोमिनोज विदेशी कंपनी है, है ना, डोमिनोज पिज्जा आता है, है ना, वो आई गुना, और गुना में उसने अपनी एक फैक्ट्री लगा दी, अपनी एक, अपना एक प्लांट खोल दिया, अपनी एक ब्रांच खोल दी, ठीक है, गुना में, गुना मध्य प्रदेश में, या आप भोपाल ले लो, गुना आपने नहीं सुना हो तो भोपाल ले लो, भोपाल तो सुना होगा, ठीक है। तो डोमिनोज आया, डोमिनोज ने अपनी एक फैक्ट्री लगा दी, एक प्लांट लगा दी और एक अपनी ब्रांच खोल दी डोमिनोज के नाम से, ठीक है। अब क्या होगा, वो आई विदेश से, फॉरेन से आई और हमारे यहाँ उसने कंपनी खोल दी अपनी। तो अब वो क्या करेगी, हमको रेंट देगी, पैसा देगी ना, क्योंकि वो भोपाल में आ रही है, भोपाल में कंपनी लगा रही है, अपना प्लांट लगा रही है, अपनी ब्रांच लगा रही है, तो हमको पैसा देगी, ठीक है ना। तो इससे क्या, और हमको एम्प्लॉयमेंट भी देगी, क्योंकि वो हमारे ही लोग रखेगी ना, हमारे इंडिया में आ रही है तो हमारे लोग रखेगी, ठीक है। तो उससे हमको, हमको सैलरी भी मिलेगी, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, इससे इसी को कहते हैं foreign direct investment. फॉरेन ने क्या किया? डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किया। फॉरेन की कंपनी डायरेक्ट आके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रही है। तो ये इसी तरीके का तो है। आपके घर में कोई ऊपर रहता नहीं था, ठीक है ना, आपने किसी को रेंट पे दे दिया, आपको पैसा मिलने लगा। अब ये भी तो ऐसा ही हुआ कि अब आपकी जमीन खाली थी, भोपाल में एक जमीन खाली थी, वहाँ पर आके डोमिनोज ने विदेश की कंपनी फॉरेन डायरेक्ट, फॉरेन ने डायरेक्ट आई भोपाल में, भोपाल में उसने एक प्लांट लगा दिया और वहाँ से आपको पैसा मिल रहा है। तो ये हो गया ना foreign direct investment, इसी को कहते हैं। अब आपने ये एग्जाम्पल सीख लिया ना, अब आप पढ़कर देखना बुक में, आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। ऑल द वेरी बेस्ट दोस्तों, याद रखना पेपर को पूरा अटेम्प्ट करना, इकोनॉमिक्स में बनाकर लिख सकते हैं, पेपर पूरा अटेम्प्ट करना। All the very best.